नमस्कार, आप देख रहे हैं top news networks and मैं हूं आपके साथ Himani Bhatt. स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास शो टॉक विद टॉप्स में। आज हमारे साथ जुड़े हैं बीजेपी के वरिष्ठ नेता और बीजेपी के यूपी से को इंचार्ज मिस्टर Rameshwar Chaurasiya जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास शो में।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले आप हमारी ऑडियंस को अपने बारे में कुछ बताएं, आपने कहाँ से पढ़ाई अपनी पूरी करी, then आपका पॉलिटिक्स में कैसे आना हुआ?
देखो, मैं बेसिकली शुद्ध गांव का आदमी हूँ। पढ़ाई से ज़्यादा खेलकूद में हम लोग का ध्यान रहता था। मैं किसान का बेटा हूँ और मेरे फादर मदर दोनों किसान परिवार से हैं और ख़ुद उन्होंने पढ़ाई नहीं की, कभी स्कूल गए ही नहीं। लेकिन गांव के स्कूल में अब जो जिनका बच्चा नहीं पढ़ा रहा था उनको शौक ज़्यादा होता है कि बच्चे को पढ़ाएं, होता तो सबको है, तो गांव में तो कोई पढ़ता नहीं था, तो ज़बरदस्ती स्कूल भेजा गया।
जी।
तो सातवीं तक तो मैं गांव में रहा। उसके बाद सातवीं पास करने के बाद मैं चला गया नोखा मैट्रिक करने। लेकिन मैं शुरू से क्लास में टॉपर रहा, कभी सेकंड भी नहीं आया। इवन जब बड़े स्कूल में गया तो वहाँ तो गांव के थे, वहाँ शहर के लोग भी थे, ब्लॉक के लोग भी थे, उसमें भी मैं सबसे ज़्यादा मार्क्स लाया। इवन बोर्ड में भी जब मैं साइंस कॉलेज में गया मैट्रिकुलेशन के बाद, तो वहाँ भी हम ए सेक्शन में रहे, बिहार के जो टॉप टेन हंड्रेड होते हैं ना, उसमें भी थे।
हम्म।
फिर साइंस कॉलेज से बी एस सी ऑनर्स करने के बाद हम दिल्ली आ गए। लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के बाद भी हमें अच्छा नहीं लगा एम एस सी में। फिर मैं लौट करके चला गया पटना एम एस सी करने।
अच्छा।
इंजीनियरिंग वगैरह में हुआ, लेकिन मेरा कोई शौक नहीं था, मैंने छोड़ दी। पटना से एम एस सी पूरा करने के बाद फिजिक्स में मैंने टेस्ट दिया जे एन यू का, फिर जे एन यू चलाया पढ़ने। तो एक्चुअली मैं तीन बार जे एन यू ज्वाइन किया, एक बार लैंग्वेज में, फिर एम फिल में एक साल किया, फिर डायरेक्ट पी एच डी में हो गया फिजिकल साइंस में।
अच्छा।
और जे एन यू में रहते हुए भी पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट हुआ, तो मैं आ गया वहाँ। कुछ ए बी वी पी के कांटेक्ट में तो था ही, फिर सीधे संघ के कांटेक्ट में आकर के बीजेपी सेंट्रल ऑफिस से यूथ मोर्चा की राजनीति करने लगा।
अच्छा।
फिर नड्डा जी जब राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तब मैं उसका सदस्य बना। ये मैं आपको बता रहा हूँ अर्ली नाइन्टीज़, हाँ। और एक्टिव तो मैं एटी एट से हो गया जब बीजेपी के दो ही सदस्य थे, लेकिन हम लोग ए बी वी पी से थे तो स्वाभाविक था बीजेपी से ही लगाव था।
हम्म हम्म।
वहां आते आते मैं यहाँ दस साल तक तो यूथ विंग की राजनीति किया पूरा। मैं हर पद पर रहा, राष्ट्रीय मंत्री भी रहा, बहुत प्रदेशों का इंचार्ज रहा, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रहा। फिर दो हज़ार में पहली बार मैं नोखा एक क्षेत्र है सासाराम के पास बिहार में, मैं विधायक बना। उसके बाद फिर मैं युवा मोर्चा में काम करता रहा, बहुत जगह प्रभारी रहा। चार बार विधायक रहने के बाद फिर मैं दो हज़ार में दो हज़ार दस में दिल्ली का प्रभारी इंचार्ज बना वेंकैया जी के साथ। और दिल्ली में एम सी डी का चुनाव था दो हज़ार बारह में, तो चुनाव कंडक्ट कराने के बाद तेरह में मैं बन गया उत्तर प्रदेश का को इंचार्ज अमित शाह जी के साथ। वो राष्ट्रीय महामंत्री थे, मैं राष्ट्रीय मंत्री था।
अच्छा।
फिर वहाँ लोकसभा में काम करने के बाद अभी तक, फिर चले विधानसभा में भी किया, मैं दिल्ली उत्तर प्रदेश का को इंचार्ज हूँ Bharatiya Janata Party की तरफ से। और बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैं कोई राजनीति करने तो आया नहीं था। हम लोग तो जे एन यू ज्वाइन किए थे, आई ए एस बनना था, चाहे बाहर में रिसर्च करने जाना था, ऐसे मुझे भी जर्मनी जाना था। फिजिक्स में हम साथी लोग थे, तो जो लिखा होता है वही होता है, बाई कोइंसिडेंस सब गए लेकिन मैं नहीं गया।
अच्छा।
वहां भी मैं टॉपर था लेकिन मैं गया नहीं। अब चलता रहा, राजनीति चलती रही, क्योंकि घर में भी कोई ऐसा नहीं था कि मैं राजनीतिक फैमिली से था या बड़े परिवार से था। बहुत साधारण किसान का जो परिवार नहीं होता है, गांव पर रहना, हल चलाना, खेती कराना, यही ये भी हम लोग का काम था।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
और बचपन में हम लोग मछली मारना खेतों में, सब काम किया, क्योंकि गांव के लोग करते ही है।
अच्छा। हम्म
और खास करके जो मिडिल वर्ग और साधारण परिवार से आते हैं, किसान फैमिली से, तो करना पड़ता है।
हम्म।
ये सब करते करते जब मैं शहर में आया तब मुझे लगा कि नहीं, पढ़ाई करनी चाहिए। जब मैं पटना में आया साइंस कॉलेज में, फिर मैं पीछे मुड़ करके नहीं देखा। और ये इत्तेफाक है कि जो एग्जाम मैं देता था उसमें फर्स्ट क्लास आता था, मैं कभी किसी एग्जाम में ड्रॉप नहीं हुआ।
अच्छा। अच्छा।
लेकिन नियति का था, राजनीति करते करते मैं यहाँ पहुंचा हूँ।
तो
ये तो मेरा था जो बैकग्राउंड जैसे पॉलिटिक्स में आने का। और आज जो परिस्थिति है पॉलिटिक्स की, वो एक अलग विषय है, क्योंकि मैं समझता हूं कि मैं राजनीति में सच मामले में इसलिए आया कि बीजेपी के एक अलग सिद्धांत है, संघ के एक अलग है।
हम्म
तो मुझे लगा कि कुछ है। एक बार ये भी इंसिडेंटल था, हमारे गाइड पूछने लगे कि आप राजनीति में यहाँ कम ध्यान लगाते हो। तब मुझे लगा कि सर राजनीति में जब गलत लोग ही जाएंगे तो फिर मुझे कोई अधिकार नहीं है बोलने का कि राजनीति में गलत लोग हैं, गुंडे हैं, बदमाश हैं।
हम्म।
अच्छे लोग तो अपने बच्चों को भेजते नहीं हैं, न जाते हैं। तो इस तरह से करके कुछ लोग, हम लोग इंटरेस्टेड थे जो राजनीति में आए। जे एन यू से और लोग भी राजनीति में आए हैं, आपको पता ही है।
जी।
तो ऐसे मेरा राजनीति में एंट्री हुआ।
तो वैसे आपको पॉलिटिक्स में मेंटोर कौन रहा है कि आपको इनके जैसा बनना है या इनकी वजह से आपने पॉलिटिक्स में आए?
देखो, सच आपको बताऊं तो पॉलिटिक्स में हमें तो बहुत याद नहीं है जयप्रकाश आंदोलन का, हम छोटे से गांव में थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो हल्का हल्का याद है। लेकिन जब हम लोग पटना आ गए तो हम लोग अटल जी का भाषण बहुत सुनने जाते थे
अच्छा।
शुरू से। अटल जी उस समय विदेश मंत्री हुआ करते थे, मोरारजी देसाई या चरण सिंह थे उस समय प्रधानमंत्री।
अच्छा।
तो उस समय मेरी शुरुआत हुई जो राजनीति की, राजनीति में इंटरेस्ट आने लगा था। ए बी वी पी जैसे पटना में गया तो हम लोग अटल जी का भाषण सुन सुन करके एक आदर्श उनको मानने लगे थे उस समय।
अच्छा।
आपको मैं एटी की बात बता रहा हूं।
अच्छा।
और तब से एक लगाव सा होता गया।
हम्म। अच्छा।
और यहां आने के बाद जब उनसे मिलने का, कभी हम लोग सोचते ही नहीं थे कि अटल जी से भी मुलाकात होगी।
हम्म।
हाँ, लेकिन जैसे बीजेपी में आ गए, ज्वाइन किए यूथ विंग में, तो उसी ऑफिस में काम करते थे। अटल जी भी आते थे, आडवाणी जी आते थे, जोशी जी आते, ये सब वरिष्ठ लोग थे, भंडारी जी थे, ठाकरे जी थे। हम्म और आज जो प्रधानमंत्री हैं वो आ गए फिर नाइन्टीज़ में यहाँ। तो मैं यूथ विंग में था तो मोदी जी यूथ विंग के इंचार्ज बने। उसके पहले वेंकैया नायडू जी यूथ विंग के इंचार्ज थे।
अच्छा।
जब राष्ट्रीय महामंत्री थे ये थे, प्रमोद महाजन जी थे, सुषमा स्वराज जी थी। तो इन लोगों के साथ काम करके एक आनंद आता था, एक अलग राजनीति का। तो जब इस तरह से आदमी का इंट्रोडक्शन होता है, गांव से आया हुआ बच्चा और इतने बड़ी हस्तियों से मिलता है, जबकि हम पटना आए थे तो हम लोग एम एल ए क्या होता है डरते थे मिलने से, लेकिन यहाँ जैसे ये एंट्री हुई राजनीति में आने से स्वाभाविक तरीके से सबसे रोज मिलना हो जाता था, जब कार्यक्रम हो मिलना हो जाता था, तो एक अच्छा लगता था। गांव में तो कोई पूछता नहीं था, तो हम लोग हम भी रह गए भाई गांव से चल कर के आए और यहाँ इतनी प्रसिद्धि मिली तो फिर कोई लौटना चाहता भी नहीं।
हम्म। हाँ, सही बात है।
हम उस समय कुछ नहीं थे, हम तो पार्टी में काम कर रहे थे, ना एम एल ए थे ना एम पी थे, लेकिन एक अच्छा लगता है कि इतने बड़े बड़े लोग जिनको आदर्श मानते थे उनसे मुलाकात हो रही है।
अच्छा। आपने narendra modi जी के साथ भी काफी साल काम किया है, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
narendra modi जी के साथ पहला काम करने का मौका मिला जब मैं, उमा भारती जी राष्ट्रीय अध्यक्ष थी और मैं राष्ट्रीय मंत्री था, लेकिन ऑफिस का कोऑर्डिनेशन मैं ही देखता था कार्यक्रमों का इसका। उस समय जब नरेंद्र भाई आए वहाँ से महामंत्री बन के, तो हम लोगों के यूथ विंग के इंचार्ज हुआ करते थे। तो उस समय स्वाभाविक है जो इंचार्ज रहेगा वो अब कार्यक्रम में भाग लेना, उनके साथ बैठ के बात करना, तब से हुआ। फिर जब ये मुख्यमंत्री बन करके वहाँ चले गए तो ऐसे भी भाई बीजेपी की परंपरा है कि जो भी कार्यकर्ता हो चुनाव में जाता है। तो गुजरात में जैसा मुझे ख्याल है, मैं तीन चुनावों में पूरा समय दे करके, कभी एक महीना, कभी दो महीना, कभी तीन महीना वहाँ भी काम किया। और और जगह भी चुनाव में जाते थे, ऐसा नहीं हिमाचल भी जाते थे, यूपी का हो वहाँ भी जाते थे, आसाम में भी जाते थे।
क्योंकि बीजेपी में एक तो राष्ट्रीय पार्टी है तो कहीं भी चुनाव हो तो कार्यकर्ताओं को भेजा जाता था, और यूथ विंग में और बीजेपी में पदाधिकारी रहते, करीब करीब देश के हर कोने में जाने का मौका मिला।
कई लोगों का कहना है कि आप सीएम कैंडिडेट भी हैं, तो उस बारे में आपका क्या कहना है?
नहीं देखो, जो भी चुनाव लड़ता है कहीं भी तो सीएम और पीएम बनना ये तो पार्टी का तो किसको बनाता है और अपनी डेस्टिनी होती है। मैं चार बार वहां चुनाव लड़ा लड़ा लेकिन मैं पिछली बार चुनाव हार गया। जब चुनाव चल रहा था तो कुछ मीडिया ने, कुछ पेपरों ने लिख दिया। स्वाभाविक है कोई सीनियर हो जाता है तो कभी मेरा नाम चलता था, कभी किसी का चलता था। तो जब राजनीति में रहेंगे और सीनियर हो जाएंगे और जिस प्रदेश के हैं तो वहाँ नाम चलता ही है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन स्वाभाविक है कि बीजेपी को वहाँ तो मेजोरिटी नहीं है। हमें तो पिछले चुनाव में आपको मालूम है नीतीश जी के साथ जब हम लोग थे तो एक तो देखने को मिला कि नीतीश जी के साथ जब हम लोग आए दो हज़ार पाँच में, तो जो बिहार की स्थिति थी, बिहार के बारे में जो इमेज बन गई थी, उसको सुधारने का काम किया हम लोगों ने उस सरकार में।
हम्म।
और दस तक तो सरकार बहुत अच्छी तरह चली, लेकिन दस के बाद चूंकि हम भी ज्यादा जीत गए और नीतीश जी भी ज्यादा जीत गए, वो एक सौ बयालीस सीट लड़ते थे, हम एक सौ एक लड़ते थे, उसमें उनको एक सौ पंद्रह आ गया, मेजोरिटी से सात कम, और हमें एक सौ एक में इक्यानवे हम भी जीत गए।
हम्म। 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 अच्छा। अच्छा।
तो हम लोग दो सौ छह सीटें जीते थे उस समय।
अच्छा।
और आरजेडी जो आज है एक अस्सी सीट इक्यासी सीट के साथ, वो मात्र बाईस पर सिमट गई थी। लेकिन नीतीश जी के साथ जो हुआ वो तो इतिहास है, लोग जानते हैं, वो बताने की जरूरत नहीं है। जब ये अलग हुए तो ये मैं कह सकता हूं कि दो हज़ार के बाद से जो विकास की गाड़ी थी ना, दो हज़ार दस के बाद से थोड़ी डिरेल हुई। ये फिर आरजेडी के सहयोग से सरकार बनाने लगे, फिर आरजेडी में चले गए, लड़ने लगे, फिर अपराधीकरण भी हुआ, बढ़ने लगा। तो अंत में इनको एहसास हुआ तो भ्रष्टाचार को लेकर के बाहर आए, चलते रहा। तो उन्नीस सौ नब्बे के बाद से बिहार से कांग्रेस बाहर है और वही लोग सरकार चला रहे हैं जो पचहत्तर के आंदोलन के, जयप्रकाश आंदोलन के प्रोडक्ट है, चौहत्तर आंदोलन के जो है उन्हीं लोगों के हाथ में सत्ता है।
हम्म।
वही बात है, कभी कोई रहता है, कभी कोई रहता है, कभी कोई सरकार अच्छी चलती है, कभी बुरी चलती है। देखो ये सिस्टम है। लेकिन मैं मानता हूं कि सरकार कोई भी हो, देश की प्रदेश की एक पॉलिसी होनी चाहिए विकास की, उसके साथ समझौता नहीं होना चाहिए।
हम्म।
अपराध नहीं होना चाहिए तो नहीं होना चाहिए। अगर अमेरिका में सरकार बदलती है, फ्रांस में सरकार बदलती है, तो इसका नहीं बल्कि अपराधीकरण शुरू हो जाता है।
हम्म।
विकास के पैमाने वही होने चाहिए, विकास से गाड़ी नहीं।
हम्म।
हाँ, अलग अलग पॉलिसीज होती है, फॉरेन पॉलिसीज होती है, लेकिन कोई भी पॉलिसी जनता के लिए होगी और देश के लिए होगी और उस प्रदेश के लिए होगी, इसमें समझौता नहीं होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन मुझे कहने में कोई हिचक नहीं है कि जिस व्यू से हम लोग आए थे, राजनीति का स्तर धीरे धीरे गिरता गया।
और आज जो स्तर है, प्रदेशों में चले जाइए, पर चले जाइए, तो आपको खुद भी एहसास होता है कि कहाँ वो लोग और कहाँ आज राजनीति का स्तर गिरा है। तो ये अभी किसी पर्टिकुलर स्टेट के पर्टिकुलर सी एम को दोष देना, पर्टिकुलर व्यक्ति को दोष देना, मैं इसमें विश्वास नहीं रखता हूं। लेकिन जो जिसको जिम्मेवारी मिलती है तो ये समझ करके काम करना चाहिए कि राजनीति में हम जनता के हित के भलाई के लिए आए हैं, न कि अपने घर भरने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
जैसे एक पिक्चर नहीं था कि मोहब्बत अब तिजारत बन गई है, तो अगर हमसे आप पूछेंगे कोई गाना आपको पसंद है तो मैं बोलूंगा राजनीति अब तिजारत बन गई है।
हम्म
इससे देश को बाहर निकालना चाहिए।
हम्म
ये बहुत दुखद हो रहा है जिस तरह से आज जो चारों स्तंभ है और जिस तरह से कोऑर्डिनेशन बिगड़ा है और जिस तरह से एक दूसरे पर आरोप लगाए जाते हैं और जितने निम्न स्तर तक बयानबाजी हो रही है, मैं तो कतई खुश नहीं हूं उससे, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो।
हम्म हम्म
क्योंकि राजनेताओं के बारे में कल एक सर्वे आया, आपने देखा होगा, उसमें राजनेताओं से उम्मीद कितनी है मालूम है? Minus one point five six percent.
जी
और कोर्ट से उम्मीद है चौवन परसेंट। सबसे ज्यादा उम्मीद किससे है? सेना से। सबसे ज्यादा विश्वास लोगों को किससे है?
हम्म
सेना पर, सत्तासी परसेंट।
हम्म
तो ये जो चार स्तंभ है राजनीति के, न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका और प्रेस, इनको भी अपने बारे में सोचना चाहिए कि इनका स्टैंडर्ड कहां चला जा रहा है। ये छोटी बात मैं नहीं बोल रहा हूं आपको, लोकतंत्र में इस सबको विश्वास करना चाहिए कि आखिर हो क्या रहा है, इसके लिए एक दूसरे पर क्यों दोषारोपण हो रहा है, हम सभी जिम्मेवार हैं।
हम्म सही बात। हम्म हम्म
राजनीति का स्तर गिरा है तो कोई सरकार का या कोई अपोजिशन का स्तर नहीं गिरा है, राजनीति का स्तर गिरा है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में राजनीतिक लोगों का स्तर नेगेटिव में जाना ये कतई देश हित में नहीं है, मैं इसमें इत्तेफाक नहीं रखता। इसलिए मेरी हमेशा कोशिश रहती है, मैं जब पार्टी के हित में बोलता था, मैं टीवी पर भी आता था, डिबेट में भी आता था, जब मैं उस पैनल में था, तो मेरी कोशिश रहती थी कि बात तो कहो, कड़वी बात भी कहो, सच्ची बात भी कहो, लेकिन वो मर्यादा के अंदर होनी चाहिए,
हम्म हम्म सही बात।
मर्यादा नहीं लांघना चाहिए किसी को।
हम्म
क्योंकि चाणक्य ने भी कहा था कि गांधी ने भी कहा था, देखो धर्म में, राजनीति में धर्म हो तो राजनीति अच्छी चलती है, लेकिन धर्म में राजनीति लाओगे तो धर्म भी बर्बाद होगा, राजनीति भी बर्बाद होगी।
सही बात।
इसीलिए गांधी जी ने नहीं कहा था कि राजनीति में धर्म नहीं होना चाहिए।
हम्म
राजनीति में धर्म नहीं होगा तो आदमी डरेगा नहीं, डर नहीं होगा तो आदमी वही बेविचारी हो जाएगा।
हम्म हम्म
इसीलिए अब पता नहीं है अब कितना हमारे हम लोग कहते हैं कि जब ऋषि निरंकुश होता है ना,
हम्म हम्म
तो वो जब ऋषि निरंकुश हो जाता है तो श्राप देता है, अहंकारी होता है।
हम्म हम्म।
लेकिन जब राजा निरंकुश होता है ना तो पूरा अत्याचारी हो जाता है। अब मैं मानता हूं कि जब प्रशासन निरंकुश होता है तो भ्रष्टाचारी हो जाता है।
हम्म।
और लोकतंत्र में इन तीनों के लिए जगह नहीं है।
हम्म।
क्यों? कि लोकतंत्र अहंकार से नहीं चलता। लोकतंत्र में जो भी आता है राजनीति करने, जो भी विधायक सांसद बनता है, उसको ये हमेशा एहसास रहना चाहिए कि जनता ने उसको चुना है जनता के बीच रहने के लिए, जनता का काम करने के लिए। वो ब्यूरोक्रेट की तरह व्यवहार नहीं कर सकता।
हम्म। सही बात है।
और जैसे ही वो ब्यूरोक्रेट की तरह व्यवहार करने लगा और राजनीति के दलदल में जो एक करप्शन का जब दौर आया ना, देखो सभी करप्ट नहीं है, लेकिन करप्शन के दौर में देखो बड़े बड़े राजनेता आज कितने पूर्व मुख्यमंत्री जेल में है।
हम्म। हम्म।
इससे राजनीति का स्तर बहुत गिरा है, जनता का विश्वास इससे डोल गया है।
हम्म। हम्म।
इसको सुधारने के लिए मुझे लगता है सबको मिलकर काम करना चाहिए।
हम्म। तो आप किस तरह से उन्नति ला रहे हैं अपने देश में, क्या प्रोजेक्ट्स हैं आपके?
देखिए, मुझे तो जहां मौका मिलता है, चाहे बोलने का मौका मिलता है, चाहे जिस मंच पर हो, चाहे पार्टी फ्रंट पे हो, चाहे कहीं भी, मैं अपनी बात कहने से नहीं चूकता, क्योंकि मैं सही बात, थोड़ी कड़वी बात कहता हूं।
हम्म।
बहुतों को पसंद नहीं है, आज की राजनीति में पसंद नहीं है, लेकिन नहीं है, लेकिन लोग एहसास तो करते हैं, रियलाइज तो करते हैं।
हम्म।
क्योंकि जब तक अगर आपको दर्द हो रहा है और डॉक्टर कहता है कड़वी दवा से ही ठीक होनी, तो दवा तो लेनी ही पड़ेगी, नहीं लेंगे तो वो तो बढ़ता जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये अगर सही मामले में ठीक करना है, और मैं समझता हूं कि समय के साथ सब ठीक हो भी जाए, होता था, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ से साउथ देख लो, ईस्ट से वेस्ट देख लो, ऐसा कोई प्रदेश नहीं। सबसे खतरनाक है ना जो करप्शन कैंसर की तरह जो फैल रहा है ना, इसको नहीं रोका गया तो देश से बड़ा नुकसान होगा।
हम्म।
ऐसा आज बैंक की क्रेडिबिलिटी घट रही क्यों?
हम्म। हम्म।
बैंक से लोगों का विश्वास उठ जाए, ये बहुत खतरनाक है।
सही बात है।
और बैंक से लोग पैसे लेके डिफॉल्टर हो रहे हैं, बैंक में आम जनता के पैसे हैं, इस पर क्या रोक नहीं होनी चाहिए थी?
हम्म।
आज पचासों साल से बैंक को कुछ लोगों ने चारागाह बना लिया है लूटने का।
हम्म।
एन पी ए हो जा रहा है। एन पी ए क्या होता है जी? क्यों एन पी ए हो रहा है? बैंक के पैसे लो, बैंक के पैसे कैसे ले लिया, कैसे पैसे डूब गए, उसे वसूल करो, नहीं तो पैसे दिए क्यों?
हम्म।
एक हम गाड़ी खरीदते हैं, आप इस साथ पर आप एक गाड़ी खरीदो, स्कूटी खरीदो, लोन कराओ, लोन नहीं चुकाते तो आपके घर स्कूटी उठाने पहुंच जाते हैं।
हम्म। जी।
आज एक किसान ट्रैक्टर खरीदता है, उसके यहां पहुंच जाते हैं। और ये बड़े बड़े लोग इतने लेकर के पैसे पैसे कैसे बैठ गए, कैसे इनको मिला?
हम्म।
तो ये ये सब चीजें ठीक करनी पड़ेगी,
हम्म। कहीं ना कहीं बदलाव लाने की बहुत ज़रूरत है।
लाने चाहिए।
अच्छा, अगर बात करें नीतीश सरकार की तो इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी काम किया, बट अभी भी वहाँ रोजगार की कमी है, तो क्या कहना है आपका उस बारे में?
देखिए, एक बात मैं बोलता हूं, एक बैलेंस बनाने की जरूरत है। मुझे याद है, मैं थोड़ा अटल जी के समय कुछ इकोनॉमिस्ट है, मैं जे एन यू में था तो जे एन यू में एक इकोनॉमिस्ट हैं, आप जानते हैं, अभी भी लिखते हैं, अरुण कुमार जी, मैं थोड़ा उनके टच में रहता था, हमारे प्रोफेसर ही थे, हालांकि हमारा सब्जेक्ट नहीं था वो, लेकिन राजनीति में आने पर सीखने का मौका मिलता है।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
तो उस समय देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर का जो काम हुआ, जो अटल जी ने सोचा, तो हम लोग कभी कभी सोच, हम लोग डरते थे गांव में सड़कें कैसे बनी। हम जिस गांव से आए, हम लोग कभी नहीं मानते थे कि गांव में सड़क बनेगी। पांच किलोमीटर कच्ची पर आते थे, बरसात में पैदल आते थे पढ़ने, पजामा पहनते थे वो चौड़ा वाला, ताकि उसको उठा ले, पानी में गीला नहीं हो, वो करके हम लोग आते। पजामा को हम लोग हाफ पैंट बना बनाते थे, हम लोग कभी नहीं सोचे। लेकिन अटल जी ने जो कॉन्सेप्ट दिया फोर लेन क्वाड्रिलेटरल, जो विदेशों में, क्योंकि विदेश नीति में तो अटल जी माहिर थे और विदेशों का दौरा बहुत किए थे।
हम्म।
ग्रामीण सड़कें होनी चाहिए, गांवों का विद्युतीकरण होना चाहिए, टेलीफोन आम लोगों के पास होना चाहिए। इन चार चीजों को अगर देख लो तो सही में जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर इसको बोलते हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर का एक दौर शुरू हुआ और काम शुरू हुआ। और अटल जी बोलते भी थे कि देखो ये काम शुरू हुआ तो आज नहीं पूरा हो जाएगा, हम रहे या ना रहे ये रुकेगा नहीं, ये चलता रहेगा। तो उसका एक फायदा हुआ कि देखो सारे गांवों का विद्युतीकरण हो गया, जो गांव बचे थे हमारी सरकार ने, मोदी सरकार ने कर दिया विद्युतीकरण।
हम्म।
अब तो कोई गांव ऐसा बचा नहीं है।
हम्म।
हाँ ये बात सही है, कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर है, कहीं तार टूट रहा है तो बदले जा रहे हैं, वो समय से होते रहता है, विकास के काम चलते रहता है। जब पांच में नीतीश जी की सरकार बनी तो एक चीज हम लोगों ने देखा, बिहार में कहा जाता था कि गड्ढे में सड़क है कि सड़क में गड्ढा है पता नहीं चलता था।
हम्म।
तो सबसे पहले जो जोर दिया गया सड़कें ठीक हो, तो मैक्सिमम बजट दे करके आप जाइए, आज बिहार की सड़कें ठीक है, अब सड़कें अच्छी बन रही है, गांव की सड़कें भी ठीक है, जो अब योजना चल गई तो ठीक है, तो विकास के स्तर पर काम हुआ, ब्रिजेज भी बने, फ्लाईओवर्स भी बने, तो ये एक आवागमन के लिए सुविधाएं हो।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे ज्यादा इस देश में हो क्या रहा है, न सिर्फ बिहार का ही मामला नहीं है, जिन चीजों पर ध्यान देना चाहिए था, जहां से हमें क्यों दर्द होता है मैं आपको बताऊं, बाकियों को होता होगा कि नहीं, कोई देखा है गांव के नहीं, मैं नहीं जानता। मैं जिस गांव से पढ़ करके आया और इतने अब जे एन यू जैसे इंस्टीट्यूट में पहुंचा, दिल्ली एडमिशन लिया, छोड़ करके चला गया, आज उस गांव का लड़का कल्पना भी नहीं कर सकता वो पढ़ करके पटना भी पहुंचे, टीचर ही नहीं, क्या स्कूल है, खपरेल के स्कूल हुआ करते थे, तीन कमरे हुआ करते थे, दो सौ स्टूडेंट थे, तीन टीचर हुआ थे, लेकिन टीचर अपने जैसे गार्जियन होते थे।
सही बात।
वो लड़का नहीं पढ़ रहा है, कोई अच्छा है। देखो मैं मानता हूं कि गुरु शिष्य को पहचानता है, शिष्य गुरु को कैसे पहचानेगा?
हम्म।
तो गुरु नहीं हो जाता।
हम्म।
तो पहले ये गुरु होते थे, इसलिए गुरुकुल का नाम दिया गया था।
हम्म।
एक काबिलियत होती थी। मैं जब दिल्ली आया तो आजीविका के लिए मैं कोचिंग करता था। जो कोचिंग कर रहा था तो जब पेरेंट्स पूछते थे तो जिनके बच्चे बच्चियां थी, तो मैं बोलती इसको क्यों तैयारी करा रहा हूँ आई I T की, इंजीनियरिंग की और मेडिकल की, इसका माइंडसेट ही नहीं है। और इसमें मैक्सिमम बच्चों को मैं देखा हूं, कोई एन जी ओ में काम कर रहा है, कोई आपके प्रेस में काम कर रहा है। हमारे बहुत स्टूडेंट हैं जो प्रेस में काम कर रहे हैं, हर चैनल में है, मेरे पढ़ाए हुए।
अच्छा।
मैं बोला कि इसका माइंडसेट नहीं कि इंजीनियरिंग मेडिकल का, ये कर नहीं सकता।
अच्छा, आप टीचर भी रहे हैं?
हाँ, मैं चेन्नई में पी एच डी कर रहा था, मैंने कोचिंग खोला था। चूंकि यहाँ आए तो आजीविका का, मैं तो गांव से आया था ना, तो जीविका का साधन नहीं था, तो मैंने कोचिंग खोल दिया।
अच्छा। हाँ।
करते करते मेरे तीन चार कोचिंग हो गए, लेकिन पॉलिटिक्स में आया तो सब छोड़ दिया।
अच्छा। सारे बच्चे?
हाँ, मेरे बच्चे अमेरिका में भी है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, बहुत तो आई ए एस भी बन गए हैं, आपके प्रेस में बहुत न्यूज रीडर है, हाँ, सी एन बी सी में भी है, ए बी पी में भी है।
अच्छा, जिन जिन को आपने पढ़ाया। अच्छा, क्या बात है।
मैं बताता नहीं लोगों को।
अच्छा। <laughs> अच्छा,
हाँ। मेरे पढ़ाए हुए बच्चे सांसद भी बन गए हैं, ऐसा नहीं है।
क्या बात है। अच्छा, तो आपने सीखा, आपने बच्चों को भी सिखाया।
अब मुझे इंटरेस्ट है उसमें, और मुझे अभी फिर कभी मौका मिलेगा तो मैं वही काम करूंगा,
अच्छा। हम्म। अच्छा।
मैं बच्चों को ही पढ़ाऊंगा।
अच्छा।
मुझे उसमें अच्छा इंटरेस्ट मिलता है, और बच्चों बच्चों को मैं पढ़ाने के साथ साथ गाइड भी करता हूँ कि तुम्हारी इसमें रुचि नहीं है तो मत करो।
हम्म। हम्म। सही बात है।
और मैं पॉलिटिशियन को भी बोलता हूँ कि जिसमें रुचि नहीं हो, जो काम नहीं आता है, जो तुमसे काम नहीं होता है तो मना कर दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आजकल ईमानदारी का जमाना कहाँ है, क्या कोई मना कर दे
हम्म।
तो? क्योंकि देखिए, आपको मानना चाहिए कि देश सबसे बड़ा है, देश मजबूत होगा तभी यहाँ पॉलिटिकल पार्टियां भी मजबूत होगी।
सही बात है।
अब पॉलिटिकल पार्टियां तब है ना जब यहाँ की जनता है, तो सब कुछ जनता के लिए हो रहा है। तो जनता को भी, जनता हो, पॉलिटिकल पार्टी हो, मिलिट्री हो, सबके लिए देश बड़ा है। देश सुरक्षित है, सभी सुरक्षित है।
हम्म।
इसलिए मैं तो मानता हूं कि देखो, अगर इस देश में करप्शन को रोक दिया गया होता
हम्म।
और आजादी के बाद बीस साल बाद जो करप्शन बढ़ा, बीस साल तक तो मैं मानता हूं कि करप्शन नहीं था। करप्शन का की शुरुआत अगर मैं मानूं हुई तो सेवेंटीज के दशक से शुरू हुआ, एटीज में बहुत बढ़ा, नाइन्टीज में अब तो खैर कोई लिमिट नहीं है।
क्या लगता है उसके पीछे का कारण क्या होगा, इतना भ्रष्टाचार?
कारण क्या है कि देखो, पहले नेताओं के अपने स्वार्थ कम थे, ब्यूरोक्रेट्स के अपने स्वार्थ कम थे, लोग लिमिटेशन जानते थे, हाँ, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग का था।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज एक भूख बढ़ गई है लोगों की, पैसा पैसा पैसा, मटेरियल वर्ल्ड हो गया।
हम्म।
जो आता है जिस फील्ड में आता है। आप देखो, पहले जब हम लोग पढ़ते थे तो जब डी एम एस पी हमारे यहां जाता था, हम लोग उसकी पूजा करते थे, ये ईमानदार होता था, लोग देखने जाते थे। हम लोग बच्चे थे तो देखने जाते थे, अरे कौन डी एम है, वहां पहले डकैती होती थी, चोरी, डकैत को पकड़ लिया। हाँ, करप्शन की तो बात ही छोड़ दो, कोई नाम ही नहीं लेता था कि कोई अभी सारे। आज डी एम एस पी जाते के साथ, पहली पोस्टिंग के साथ न्योछार खाने की आदत शुरू हो जाती है। चढ़ावा नहीं चढ़ाओ तो कोई काम नहीं होता है। हम लोग तो बड़े परेशान हैं।
बट कहीं ना कहीं उसके पीछे हम भी तो कारण है ना, अपना क...
सभी कारण है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वही कारण है।
हाँ, सही बात है।
देखो, जब वैल्यू
हम्म।
गिरती है किसी चीज की समाज में तो सभी की गिरती है।
हाँ, ये बात तो सही है।
ये नहीं मैं कहता हूं सिर्फ वही है, मैं तो पहले से आपको बताया कि चारों जो हमारा स्तंभ है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपका प्रेस हंड्रेड परसेंट सही है, <laughs> उसकी भी वैल्यू गिरी है।
सही बोला, सही बोला। हम्म। सही बात।
और जब मैं चैनल पर जाता था तो कभी कभी मुझे प्रेस वाले को, Anchor को बोलना पड़ता था कि पहले आप तय कर लो कि आप एंकरिंग कर रहे हो या पार्टी बन रहे हो।
अच्छा।
आपने देखा होगा चैनल पे आजकल आजकल Anchor पार्टी बन जाते हैं, कोई सरकार का पक्ष लेने लगता है, कोई अपोजिशन का पक्ष लेने लगता है।
हम्म।
ये उनका काम नहीं है। आजकल NEWS नहीं है, वो अपना व्यूज ज्यादा थोपते हैं, NEWS कम दिखाते हैं।
हम्म। NEWS में व्यूज।
NEWS में व्यूज और बिना जानकारी का व्यूज कभी कभी उसमें गड़बड़ होता है।
हम्म।
व्यूज दे रहे हो ठीक है, लेकिन बिना तथ्यों के जो रिजल्ट निकालने लगते हैं ना, कोर्ट की तरह जो कुरेदने लगते हैं, उससे बहुत फायदा नहीं हो रहा है देश को।
हम्म। हम्म।
इसलिए हर चीज को अपनी लिमिटेशन हर को समझनी चाहिए।
हम्म।
इसलिए मैं बेबाक, इसलिए भी मैं तो Anchor लोगों को भी बोल देता था, हो सकता है किसी को बुरा भी लगता हो, अच्छा भी लगता हो, हाँ,
हम्म।
लेकिन सही चीज नहीं बोलोगे कभी ना कभी तो बोलना ही पड़ेगा।
सही बात है। अगर आपकी पार्टी मेजॉरिटी में आती है तो क्या बदलाव लाएंगे आप अपने स्टेट में, किस तरह से उन्नति हो रहेगी?
देखो सरकार तो चल ही रही है, जो सरकार में है बदलाव तो वही ला सकते हैं ना, जिनके हाथ में पावर होती है।
हम्म।
हम लोग तो सजेशन ही दे सकते हैं, पार्टी तो मेजोरिटी में, पार्टी तो सरकार में ही है।
हम्म।
हाँ, बीजेपी अकेले सरकार में नहीं है बिहार में।
हम्म।
बहुत कोशिश हम लोगों ने की पिछली बार जब हमारा हमसे नीतीश जी अलग हुए, तो जिन कारणों से भी नहीं आए, जब जनता का जो मैंडेट है वो तो आपको स्वीकार करना ही पड़ा, नहीं थे तो फिर नीतीश जी उधर से छोड़ के आए तो फिर सरकार में आ गए।
हम्म।
तो जो सरकार में वो देख रहे हैं बिहार में बदलाव की तो जरूरत बहुत है। देखो मेरा तो एक ही मकसद था, मैं हर मंत्रियों को भी बोलता हूं, ये देखो आप शिक्षा छोड़ दो सब कुछ, बच्चों को शिक्षित बना दो।
अच्छा। हम्म।
आप लोग खूब रिपोर्ट दिखाते होगे, टीवी पर आप रिपोर्ट देखते हैं हर प्रदेशों की। ये प्रदेश में टीचर को एक से सौ तक नहीं आता है, तीस हजार तनख्वाह उसको मिल रहा है, वो पढ़ा रहा है, कैसे टीचर बना कैसे?
हम्म।
पहले तो इसकी जांच होनी कि टीचर बना कैसे। वो
सही बात।
टीचर को कॉम्प्लीमेंट की स्पेलिंग नहीं आती है, टीचर को स्कूल की स्पेलिंग नहीं आ रही है जी, लेकिन वो टीचर बना बैठा, बना कैसे?
हम्म। हम्म।
लैंग्वेज कोई भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, हर लैंग्वेज सीखने में उतनी ही कष्ट होता है, उतनी ही मेहनत लगता है।
हम्म।
इंग्लिश सीख लो, हिंदी सीख लो, उर्दू सीख लो, बंगला सीख लो, हाँ लैंग्वेज से तो किसी को विरोध होना ही नहीं चाहिए। तमिल सीख लो, अपना अपना है, क्योंकि अपनी मातृभूमि में ही आदमी कंफर्टेबल होता है और सोचता जब अपनी मातृभूमि है तो ओरिजिनल सोच निकलती है।
हाँ, ये
मैं आपको बताऊं, अगर मैं जब सोचता हूं और कोशिश करता हूं, सोता हूं, तो मुझे सब कुछ सपने भी भोजपुरी में ही आते हैं।
अच्छा।
अपनी मातृभूमि है। हम लोग गांव में आज भी भोजपुरी ही बोलते हैं, मैं अपने भाषण में भी भोजपुरी बोलता हूँ।
अच्छा।
हाँ, मैं कभी वहाँ खड़ी हिंदी नहीं बोलता, मैं कभी नहीं कहता जाके क्षेत्र में जे एन यू का प्रोडक्ट हुई, कोई भी उसको लेना देना नहीं है जी।
आम आदमी,
उसको उसको तो आम आदमी से काम है, उसका काम होना चाहिए जी।
सही बात।
तो ये सबसे पहले समझना चाहिए किसी भी सरकार को, शिक्षा, शिक्षा का स्तर ऊपर करो। आदमी हाँ जी हंड्रेड परसेंट एजुकेशन हो गया, शिक्षा, शिक्षित क्या होता है भाई? उसकी एजुकेटेड करो तो अपने पैर पर खड़ा हो।
हम्म।
नाम के लिए शिक्षित हो गया, लिखना आ गया तो तो सिग्नेचर करने आ गया, वो शिक्षित मान लो उसको। लेकिन हम लोग भी तो वहीं से आए हैं।
हम्म।
तो उस शिक्षा को, उस गांव के स्कूलों को मजबूत करना पड़ेगा। ये पब्लिक स्कूल क्यों खुले, क्यों बढ़ते गए? हमारे समय तो नहीं थे, इसके भी एक कारण है।
हम्म।
ये बढ़ते गए क्योंकि हमारी सरकार को एजुकेशन पर ध्यान ही नहीं रहा। अब पब्लिक स्कूल खुलते गए तो सरकार भी अपने बच्चों को, मंत्री भी और ब्यूरोक्रेट भेजते गए, जिनको शिक्षा सुधारनी थी, जिनको कोशिश करनी थी, जिनको उस पर ध्यान देना था, उन्हीं के बच्चे जब पब्लिक स्कूल में चले गए तो क्या ध्यान देंगे? सच बात तो ये है, वो क्यों ध्यान देंगे? और किसी ने सवाल उठाया था, इसमें कोई हर्ज नहीं है। पहले तो ये तय कर दो कि जहां का जो नेता है, जहां वो ब्यूरोक्रेट रहता है, जिस प्रखंड में रहता है, जिस जिले में रहता है, उसका बच्चा वहीं के स्कूल में पढ़े। मैं आपको उदाहरण बता रहा हूं, जब मैं नोखा पढ़ता था तो बी डी ओ का लड़का, सी ओ की लड़की, सारे अफसर की लड़की, कोई ऑप्शन नहीं था, मेरे ही स्कूल में पढ़ते थे जी।
अच्छा।
नोखागढ़ हाई स्कूल बोला जाता है, दो तीन स्कूल है, उसी स्कूल में पढ़ते थे, सरकारी स्कूल में।
हम्म। हम्म।
आज आप बताओ कोई ब्लॉक में भी कोई बी डी ओ का बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ता हो, आप तो ढूंढोगे तो नहीं मिलेगा।
सही बात है।
आप ढूंढ के बता दो इस देश में कि किसी बी डी ओ सी ओ का बच्चा भी सरकारी स्कूल में पढ़ता हो, छोड़ दो डी एम एस पी की बात तो अलग।
हम्म। हम्म।
तो ये जिस दिन तय हो जाएगा ना कि जो मंत्री है, जो सांसद है, जो विधायक है, जो ब्यूरोक्रेट है, उसका बेटा भी वहां पढ़े, तो ये बहुत बड़ा बदलाव आएगा। दूसरा, ये तय हो जाए कि स्वास्थ्य है, वो गरीब का बच्चा ही क्यों हो जाए, डी एम का भी बच्चा उस जिला अस्पताल में जाने लगे या मंत्री का बच्चा, तो उसकी हालत तो ऐसी सुधर जाएगी।
सही बात।
देश में इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है क्या?
हम्म।
Will power की कमी होना है।
सही।
Will power नहीं होती तो आज ये फोर लेन नहीं बने होते।
हम्म।
अगर अटल जी की will power नहीं होती तो ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल या फोर लेन का कॉन्सेप्ट ही नहीं आया होता। Will power नहीं हुई होती तो गांव में बिजली लगी नहीं होती, एक साल में नहीं होता। तो किसी न किसी को यह भी संकल्प लेना पड़ेगा, सिर्फ हॉस्पिटल खोलने से, जो हॉस्पिटल खुले हैं वो चल रहे हैं क्या प्रदेशों में? इतने पैसे दिए जा रहे हैं, क्या हो रहा है? तो क्या भी करप्शन से इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। और सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है जो बेसिक है, हेल्थ, एजुकेशन, सिंचाई। रोड तो सरकारी लोग देखते हैं, हाँ रोड बना हुआ है, और आप लोग भी रिपोर्टिंग में जाते हो तो कहते हैं अच्छा रोड तो बहुत अच्छा बना हुआ है, रोड बना हुआ है, बिजली आ रही है जी। अब तो यही पैमाना बन गया है, रोड बना है बिजली आ रही है। अरे भाई, मैं जिस गांव में पढ़ता था, मेरे गांव में तो बिजली भी नहीं थी, रोड सड़क भी नहीं थी, फिर भी हम लोग पढ़े, लालटेन जलाते थे, दिया जला के पढ़ते थे। गांव में गर्मी उस समय भी ऐसी थी, आज भी ऐसे ही है, और गांव में अभी आज भी ऐसी नहीं है। पेड़ के नीचे गर्मी में पढ़ते थे जी, धूप में जाकर के खेतों में पढ़ते थे, अनाज की रखवाली भी करते थे, पढ़ते भी थे, खेत की रखवाली भी करते थे, क्योंकि स्कूल अच्छे थे, हमारे टीचर अच्छे थे। अब तो है ही नहीं। अब तो ट्यूशन पढ़ाने वाले कोई पढ़ नहीं आता है, लेकिन मजबूरी में टीचर को कुछ नहीं आता है तो लोग ट्यूशन पढ़ने जाते हैं। तो ट्यूशन पढ़ने वाले भी तो वैसे ही हैं। मैं तो जब विधायक था अपने गांव में अपील करता था कि गांव का कोई भी पढ़ा लिखा बच्चा है, ट्यूशन पढ़ाता है अगर, तो स्कूल में भी दो चार घंटे टाइम दे, अपने बच्चों को पढ़ाए, टीचर की कमी है तो। लेकिन जो काम जिस पर सरकार को देना चाहिए देने, ये दो चीजों से मुझे बहुत कष्ट हो रहा है, क्योंकि मैं जहां से आता हूं, जिस गांव से आता हूं, जब वहां के लोग आते हैं और पैरवी करते हैं, एम्स में हमें दिखा दीजिए, रहने का नहीं, फुटपाथ पर रहता है, अब नाम है तो जैसे एम्स खुले तो सारे एम्स का स्टैंडर्ड बढ़ाओ ना, ऐसे ही।
हम्म,
क्यों बिहार का लड़का यहां आएगा, क्यों वहां कहां आएगा?
सही बात,
एम्स बन गया मान लो उत्तराखंड में ऋषिकेश में एम्स है, क्यों वो वहां का बच्चा यहां आना चाहिए?
सही,
जहां जहां एम्स चालू है उसको तो स्ट्रेंथन करो, डॉक्टर्स रखो।
हम्म,
इन सब बेसिक चीजों पर तो ध्यान देना पड़ेगा। अब रोड और बिजली का जमाना गया है, ये पूरा हो गया, तो दूसरी चीजों पर ध्यान तो देना ही पड़ेगा, हेल्थ पर, एजुकेशन पे। अब मैं तो कहता हूं हिंदुस्तान के बच्चों को सिर्फ एजुकेशन दे दो, वो दुनिया में कहीं भी जाएगा वो TOP पर रहेगा। इतना हुनर कहीं के बच्चों में नहीं है।
सही बात। सर बात करें सरकार की तो सरकारी हॉस्पिटल खुल गए, स्कूल खुल गए, बट कहीं ना कहीं वहाँ चीज़ें उतनी इस्तेमाल नहीं होती, मतलब अवेलेबल नहीं होते सरकारी जो होना चाहिए। तो क्या लगता है आपको उसके पीछे का क्या कारण है कि वहाँ पर अवेलेबल नहीं कराते वो मात्रा की दवाई?
आपको मैं बताऊं, ये सब मैं भुगत चुका हूं।
अच्छा,
और हेल्थ की जहां बात है, मैं तो बता दिया स्कूल में पढ़ा हूं।
सरकारी अस्पतालों में लंबी लंबी लाइन।
मैं जब बच्चे से बच्चा था, पता नहीं बहुत छोटा था, मुझे होश भी नहीं है, मेरा घर बन रहा था, मैं छत से गिर गया, मेरा पे, पेट पूरा फट गया, सब कुछ बाहर आ गया, I was declare dead.
अच्छा,
गांव में एक डॉक्टर था उस समय, झोला छाप जिसको बोलते हो ना, वो वो डॉक्टर आके बोला तो जिंदा है।
हम्म
वो ले गया ब्लॉक में, वो डॉक्टर नोखा ब्लॉक में था, बाद में अलग प्रैक्टिस करने लगा था।
हम्म
उस डॉक्टर ने मुझे जिंदा कर दिया और बहुत अच्छा डॉक्टर था, फेमस, लेकिन उस ब्लॉक में काम करता था। आज कैसे डॉक्टर ब्लॉक में जा रहे हैं? अब इतना उसका नाम हुआ, वो पटना के डॉक्टर को फेल कर दिया था, लेकिन वो गया नहीं कहीं, वहीं पर रहा। रिटायरमेंट के बाद भी वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया, वहीं हॉस्पिटल खोला और वहीं सेवा करते रहा।
हम्म
तो सरकार अच्छी हो तो उसका जुनून भी काम आता है। सरकार से प्रोटेक्शन था, प्रोटेक्शन था। लेकिन बिहार में एक दौर आया, डॉक्टर से रंगदारी मांगने लगे। डॉक्टर का प्रैक्टिस है जी रंगदारी दो, नहीं तो बेटे का अपहरण कर लेंगे।
हम्म।
अपहरण इंडस्ट्री चल पड़ा। तो जब तक व्यवस्था सुदृढ़ नहीं कीजिएगा, कानून और व्यवस्था ये तो फुल प्रूफ होनी चाहिए। कैसे कोई हिम्मत कर देता है किसी को मारने का? मुझे तो आश्चर्य लगा, कैसे कोई हिम्मत कर देता है रेप करने का?
हम्म।
कहां गया कानून? पहले मानसिकता समझिए ना, हिम्मत कैसे किया, उसको डर ही नहीं। इसका मतलब
सरकार तो अपनी तरफ से प्रोवाइड करते हैं, बट जो नीचे के लोग हैं वो कहीं ना कहीं घपला करते हैं, आपको नहीं लगता?
मैं बता तो दिया आपको, ये जब तक ऊपर नीचे वालों को डर नहीं हुआ, देखो ये व्यवस्था डर से चलती है जी।
हाँ, सरकार को नीचे भी अपनी मजबूती दिखानी चाहिए।
देखो एक साइको एनालिस्ट हुआ करता था सिगमंड फ्रायड, उसको सोशल रेवोल्यूशन का जनक कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
सिगमंड फ्रायड ने बोला, आदमी को निरंकुश छोड़ दोगे तो सब व्यभिचारी अत्याचारी होगा, गुंडे बदमाश हो जाएंगे। ये पुलिस क्यों रखनी पड़ी? बाई नेचर है, जब डर नहीं होगा ना तो यही होता है। ये कोई ऋषि महर्षि थोड़े हैं, कोई साधना थोड़े करने आए हैं, ये तो आम लोग हैं।
सही। हम्म।
तो जैसे कल्चर में रखोगे वैसे ढल जाएंगे। अब हिंदुस्तान में देखो ना, किसी प्रदेश में कहीं को, कोई क्राइम का नाम नहीं लेता है, क्राइम क्या है वो जानते ही नहीं है जी।
हम्म।
अब चले जाओ, यहां बहुत प्रदेश है, बाहर सामान रख दो कोई नहीं छूता। हमारे यहां भी ऐसी स्थिति पहले थी, हमारे गांव में ये स्थिति थी, बिहार में भी थी।
हम्म।
लेकिन ये जो डीजेनरेशन हुआ, जी डीजेनरेशन शुरू हुआ ना, सब चीज में हुआ। और मैं तो कहता हूं कि नाइन्टीज के बाद की जो राजनीति हुई है उसमें पैसे का प्रभाव और प्रचार का प्रभाव दिखा है, काम का प्रभाव कम दिखा है।
हम्म।
हम तो इलेक्शन में इतने खर्च हम तो कभी सोच नहीं सकते थे। मैं दो हज़ार में चुनाव लड़ा था मात्र तीन लाख रुपए से, सोचो एम एल ए बन गया था।
अच्छा।
पार्टी से दो लाख मिले थे कि तीन लाख है, दो एक दो लाख अपने खर्च हुआ, मुझे पता ही नहीं चला कि पैसे लगते हैं। तीन चुनाव में नहीं चला, चार चुनाव में पता, पांचवें में चला, जब पैसे की अहमियत बनी तो मैं हार गया।
अच्छा।
हाँ, पैसे से चुनाव जीतना इस लोकतंत्र में वो भी एक खतरनाक खेल है।
हाँ, ये
चुनाव तो ऐसे होना चाहिए कि जो कैंडिडेट लड़ रहा है पैसे की जरूरत नहीं है, लेकिन है इस सच्चाई को तो आपको करना पड़ेगा।
हम्म।
सब अब हर पार्टियां इसी में लगी है। अरे कोई पार्टी आए तो ऐसे ही कहे कि चलो बिना पैसे के चुनाव लड़ेंगे जी, चलो कैंडिडेट को दे दिया जाओ तुम रखो, जनता वोट देगी देगी नहीं, तब तो देश का कुछ भला होगा।
हम्म। सही बात। हम्म। जहाँ पर बैलेंस की बहुत ज़रूरी है, जनता का भी और सरकार का भी, तभी कुछ बन पाएगा। क्योंकि सरकार का ही पलड़ा भारी हो तो वो तो ज़रूरी है।
देखो क्या है, आदमी को, आदमी क्या होता है, जैसे ढालोगे ना सरकार के नियम के अनुसार चलने लगता है।
पलड़ा।
देखो कितना भी कष्ट है, नई नई पॉलिसी आती है, कुछ दिन तो बाद चलता है, बाद में आदमी एक्सेप्ट कर लेता है ना, कर लेता है कि नहीं कर लेता है।
हम्म। हाँ।
आप देखो यहीं बाहर के कंट्रीज है, वहां डर है कि आतंकवाद अलग चीज है, उग्रवाद फैला इसको रोकना है ये अलग चीज है, लेकिन हम लोग डर के जिए, बच्चियां घर से निकले और डर के जाएं।
हम्म।
हमें तो नहीं मालूम कि बिहार में, इधर हम सुनने लगे, जब हम लोग पढ़ते थे तो रेप नाम की चीज तो कभी सुने ही नहीं थे। और घर से बच्ची निकल जाए, गांव के बच्चियां खेत में काम करने जाती है, क्या कोई हिम्मत है, कोई बुरी नहीं, कोई आते है क्या बेटी कहाँ जा रही हो, थोड़ा पानी है थोड़ा हमें भी दे दो, प्यास लगी है।
हम्म।
हाँ, अंधेरा होगा तो लोग घर पहुंचाते थे। आज कहां से कहां समाज चला गया। तो वही बोला ना कि जब सिस्टम टूटता है ना, नीचे तक टूटता है।
बैलेंस भी बहुत ज़रूरी है।
हाँ, ये जरूरी है। और ये हिंदुस्तान दो चार चीजें कर ले तो विश्व में तो हमारा कोई मुकाबला ही नहीं है।
हम्म। सही बात है।
हम वही हिंदुस्तान है ना जहां चाणक्य या चंद्रगुप्त हुआ करते थे, जहां तक्षशिला और नालंदा हुआ करता था।
हम्म। हम्म।
उसी नालंदा में चाइनीज सीखने आते थे, बाहर के लोग सीखने आते थे कि नहीं आते थे?
हम्म।
क्या था उनके पास? सारी संस्कृति और सभ्यता तो हमारा ले जाकर को रिसर्च करके कहां से कहां चले गए, हम उसी को भूलते जा रहे हैं।
हम्म। सही।
नालंदा जैसा विश्वविद्यालय विश्व में नहीं था। एक दो उदाहरण देखिए आपको मैं समाप्त करूंगा। जब हमारे पास नालंदा तक्षशिला था, उस समय भारत के पास सब टकटकी लगा के देखते थे कि बुद्धि है भारत के पास, श्रेष्ठ कौन है, भारत है। लेकिन नालंदा तक्षशिला को बहुत प्लान वे में डिमोलिश किया गया बाहर से आए लोगों के द्वारा। उसका स्थान कौन ले लिया? कैम्ब्रिज चला गया लंदन, पूरी दुनिया पर राज किया।
हम्म।
लेकिन जैसे ये मैसाचुसेट्स और हार्वर्ड जैसी यूनिवर्सिटी आ गई अमेरिका में, इनका स्थान वो ले लिया, तो पूरा अमेरिका पूरे वर्ल्ड बैंक पर और दुनिया पे यू एन ए पर अमेरिका का राज चलने लगा इस दुनिया में।
हम्म।
अब इसकी ताकत तो समझो, ताकत सिर्फ एजुकेशन की होती है, मनी की नहीं होती है।
सही बात।
इसीलिए जब भारत तक्षशिला नालंदा था तो सबसे ताकतवर विश्व में भारत था, सबको यही आना पड़ता था सराहने। आज जैसे शिफ्ट होकर के हाँ चला गया लंदन की यूनिवर्सिटीज बनी कैम्ब्रिज जैसी, हाँ, तब हमें वो देखो कहा जाता था कि सूर्यास्त नहीं होता था अंग्रेजों के राज में, और आप देखो आज अमेरिका ताकतवर है। ये किसी ने सोचा है क्या है ये? उसकी ताकत है।
हम्म।
आज चलो वर्ल्ड बैंक में हार्वर्ड का प्रोडक्ट आ गया, अरे भाई यही चलाएगा, एक ताकत तो दिया।
हम्म।
जैसे आपने आई I T बनाया, आज आई I T के इंजीनियर की पूरी दुनिया में शान है, वो चलाता है।
हम्म।
चाहे चले जाओ माइक्रोसॉफ्ट चल रहा हो, फेसबुक चल रहा हो, कौन है कौन है सी ई ओ? है भी कहोगे इंडियन है, लेकिन इंडियन भी कौन है?
हम्म।
सब आई I T है, मैक्सिमम लोग आई I T के प्रोडक्ट है।
तो इसकी ताकत को समझना पड़ेगा, ऐसे इंस्टीट्यूट लाने पड़ेंगे। हम तो कहते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूट की जरूरत है, ऐसे पॉलिटिशियन की ट्रेनिंग होनी चाहिए, आई I T जैसे इंस्टीट्यूट चाहिए पॉलिटिशियन के लिए, राजनीतिक इंस्टीट्यूट चाहिए।
हम्म।
अगर देश को ताकतवर बनाना है, राजनेता पर ही लोग भरोसा करते हैं, तो इंस्टीट्यूट चाहिए और उसकी ट्रेनिंग चाहिए, पॉलिटिकल ट्रेनिंग होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। सही बात है। लास्ट मेरा आपसे एक सवाल है कि आप अगर हमारी यंग जनरेशन को, जनता को कुछ टिप्स देना चाहें या कुछ बात कहना चाहें।
देखो, मैं एक चीज तो कहूंगा, आज का जो यंग जनरेशन है हमसे बहुत आगे है,
हम्म।
और वो ऐसा नहीं है कि वो लापरवाह है, वो एक्सपेक्ट करता है, लेकिन उसके मन में भी आज पॉलिटिक्स के बारे में अच्छे भाव नहीं है,
हम्म। हम्म।
नेताओं के बारे में अच्छे विचार नहीं है। तो मैं यंग जनरेशन को भी बोलूंगा, सब काम करते हुए भी वो राजनीति की तरफ भी अपना थोड़ा योगदान करें, सोशल वर्क के तरफ भी वो योगदान करें।
हम्म।
और मैं देखा हूं जो यंग जनरेशन जो बहुत पैसे कमाने लगे आजकल, तो आपको मालूम है कि बीस बाईस साल के लड़के को भी करोड़ों के पैकेज में चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
वो भी देखे हैं कुछ आई I T के लड़के गया में हमारे हैं, जो आई I T सबसे ज्यादा करते, गया का एक गांव है, आप NEWS में देखते होंगे।
हम्म। हाँ।
ये जो बच्चे हैं ना जो आई I T में पढ़ते हैं, वो जब छुट्टियों में जाते हैं तो वहां के बच्चों को पढ़ाते हैं, आई I T के लिए तैयार करते हैं।
अच्छा।
ये उनकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद समझ गए, हमने तय नहीं किया।
हम्म।
सी एस आर जो बोलते हैं ना, वो समझ रहे हैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और जो बच्चा आई I T कर भी गया, वो दान भी देता है वहां इंस्टीट्यूट चलाने के लिए, कोचिंग चलाने के लिए, गरीब बच्चों को मुफ्त में पढ़ाने के लिए।
हम्म।
तो आज के यंग जनरेशन को कंट्रीब्यूट कहते हैं, जैसे पहले गांधी जी भी बोला बोलते भाई जो देश से कमाते हो, ये सी एस आर फंड का गठन क्यों किया गया? सोशल, भाई जो कमाते हो यहीं से कमाते हो, कुछ तुम्हारी जिम्मेवारी बनती है समाज के लिए। लेकिन आजकल इसमें भी बड़े घोटाले हो रहे हैं।
हम्म।
एन जी ओ का गठन क्यों हुआ? समाज के उस स्तर तक पहुंचने के लिए जहां कोई नहीं पहुंच पाता था, वो भी घोटाले के शिकार हो गए।
हम्म।
ये सब खतरनाक। तो आजकल बच्चों को इससे बचना चाहिए और बच्चों को भी एक जिस तरह का दौर चल रहा है उसे बाहर निकल करके देश को कैसे आगे बढ़ाएं, क्योंकि आजकल हाई टेक्नोलॉजी का जमाना है, किसी को आप बता नहीं सकते, वो आपसे ज्यादा है। कंप्यूटर खोलेगा बच्चा है तो। और सरकार को भी चाहिए कि जो ये पढ़ाई चल रही है ना आज, जो डिजिटल पढ़ाई, डिजिटल को सही ढंग से स्कूलों में लागू कर दो, तो आधे टीचर की उस वही टीचर कमाल कर देंगे।
सही।
तो उस टीचर को भी ट्रेनिंग देने की जरूरत है।
हम्म।
जब ट्रेंड टीचर ही नहीं होगा तो वो कहां से डिजिटल बच्चों को पढ़ा पाएगा?
हम्म।
समय अगर कम है, स्कूल कम है, टीचर कम है, तो उसके भी उपाय है।
हम्म।
तो इन सब चीज पर रिसर्च करने की जरूरत है। आज भी मैं मानता हूं, देखो मुझे कहने में कोई शर्मिंदगी नहीं है, बहुत ऐसे फील्ड है रिसर्च की जरूरत है, हिंदुस्तान में रिसर्च कम हो रहा है, इस पर ध्यान देने की जरूरत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे साथ इतनी अच्छी बातें शेयर करी, काफ़ी कुछ एडवाइस दी हमारी जनरेशन के लिए, हमारी जनता को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे शो में आने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ Rameshwar Chaurasiya जी। बहुत अच्छा लगा इनसे बातें करके, इनके बारे में जान के। तो अगले शनिवार हम फिर मिलेंगे एक और बड़ी हस्ती के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए।